चलिए छोटी सी एक कंसेप्ट है उसको लेके चलते हैं, तो विशेष बात करेंगे।
एक्चुअली डिफरेंसेस की बात करते हैं, difference between prokaryotic cells and eukaryotic cells बहुत ही छोटी है, मतलब बट बिल्कुल कंसेप्चुअल है, बिल्कुल कंसेप्चुअल है। जहाँ पे भी कंसेप्ट है आपको बिल्कुल वहाँ पे मैं लिंकअप करने का कोशिश करूँगा। बार बार जो है मैं यही बात बोलता हूँ कि जहाँ पे कॉन्सेप्ट है, जहाँ से अपना जो है मतलब कि कॉन्सेप्ट ख़त्म होगा अपन एनसीईआरटी पे वापस आ जाएंगे। बट अभी still now run through the my notes. तो बिल्कुल जो चीज़ें जो इम्पॉर्टेंट है, जहाँ पे आपको कंसेप्ट लगता है बिल्कुल एनसीईआरटी से बियॉन्ड जाने को है, वहाँ पे अपन सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी को लेके चलेंगे, ठीक है ना। मतलब कि एनसीईआरटी से बियॉन्ड जाने का है तो बियॉन्ड जाएंगे और अन्यथा क्या करेंगे, एनसीईआरटी को लेके चलेंगे। तो बिल्कुल फोकस करिए, ज़्यादा नहीं, मतलब कि दोनों में डिफरेंसेस करने के है। मतलब कि यहाँ पे अपन बात करते हैं कि आपको प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट सेल्स में डिफरेंस क्या है उसकी बात करेंगे। तो जनरली आप, आपको मैंने बताया था कि एक जो है हमारा ये सेल है prokaryotic सेल्स, इसमें जो है तीन कवरिंग था, तीन कवरिंग था। लेकिन यूकैरियोट के कंडीशन में क्या था, दो कवरिंग जनरली, मतलब कि टिपिकल यदि eukaryotic सेल्स बोले तो, बोले तो जनरली अपन एनिमल को छोड़ करके जितने फंजाया है, प्रोटिस्टा है और प्लांटी है, इसमें तो दो दो कवरिंग है, सेल वॉल है और सेल वॉल के नीचे में क्या है, सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है ना। लेकिन एनिमल के कंडीशन में one and only covering is represent, that is plasma membrane और सेल मेम्ब्रेन। वहाँ पे सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन एकदम बिल्कुल बहुत ही कंसेप्चुअल है और उस कंसेप्ट को आपको कभी इग्नोर नहीं करना है जो एनसीईआरटी से आपकी समझ में नहीं आने को है। मतलब कि बच्चे से मैं अक्सर क्वेश्चन पूछता हूँ कि what are what are the compositions of the cell wall, तो बच्चे नाकामयाब होते हैं। जनरली बताएंगे कि ये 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 सेलुलोज, पेक्टिन, हेमीसेलुलोज, ये सब चीज़ों से बना होता है। ये फंजाई के कंडीशन में बात करते हैं तो किससे, फंगल सेलुलोज जिससे काइटिन बोलते हैं, ठीक है ना। बैक्टीरिया में पेप्टिडोग्लाइकन जो चर्चा करें हैं पीछे। लेकिन मतलब कि हमें जो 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 सेलुलोज के बारे में बताया गया कि जैसे प्लांट सेल के कंडीशन में बात करते हैं तो cellulose is a main component of the plant cell wall. तो अब सेलुलोज के किस तरीके से कंबाइन करके आपका सेल वॉल को फॉर्म किया है ये आपको जानना पड़ेगा। तो बिल्कुल वहाँ पे चलिएगा, वहाँ पे डिटेल करने वाले हैं। तो बिल्कुल आ, ये जो है लाइक सब्सक्राइब शेयर एकदम मत भूलिएगा। यदि ऐसे नहीं करते हैं तो फिर मज़ा नहीं आता है बनाने में, वीडियो बना ही नहीं सकते फिर तो वही डिमोटिवेट हो जाते हैं, तो मन नहीं करता है। तो एक्चुअली चलिए यहाँ पे अपन बात करते हैं, ये prokaryotic सेल्स की बात करें, यहाँ पे eukaryotic सेल्स की बात करें, तो दोनों के दोनों में अपन क्या करेंगे, डिफरेंसेस को देखेंगे। तो मोटा मोटा डिफरेंस क्या देखते हैं, पहले तो अपन छोटा छोटा बात करते हैं।
आ, फिर मैं आ, अपने नोट्स के ज़रिए जो है उसको कंप्लीट करवाऊंगा। यहाँ पे मोटा मोटा बात क्या करते हैं, मोटा मोटा बात करने के लिए एक ही एक, एक शब्द है, मतलब कि जैसे prokaryotic के कंडीशन में बात करते हैं तो वहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं था, न्यूक्लियोलस नहीं था, ठीक है ना। तो कंडीशन क्या है कि जैसे ही बात करते हैं कि न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं था, न्यूक्लियोलस नहीं था, इसका मतलब प्रोटोप्लाज्म भी नहीं था, protoplasm is equal to the cytoplasm, ठीक है ना। तो यहाँ हो गई। दूसरी बात कि वहाँ पे जो डीएनए होता है उसका डीएनए कैसा होता है, सर्कुलर होता है। उसका डीएनए कैसा होता है, सर्कुलर होता है, ठीक है। और हम लोगों का डीएनए कैसा होता है, eukaryotic सेल्स का डीएनए कैसा होता है, लीनियर होता है। वो भी डबल स्टैंडर्ड है, ये भी डबल स्टैंडर्ड है, बट वो, वो, वो क्या था, वो सर्कुलर है, ठीक है ना। और हम लोगों का डीएनए कैसा होता है बेटा, लीनियर होता है, ठीक है ना। इसका डीएनए कैसा होता है, सर्कुलर होता है ये, लेकिन नेकेड होता है। बट कंडीशन क्या है कि जैसे मैंने जीसी रिच के बारे में बात किया था, साइटो, अ, अ, मतलब कि ग्वानिन और साइटोसिन की कंसंट्रेशन क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो चलो ज़्यादा बात नहीं करते हैं, अपन पेज पे आते हैं और वहाँ से देखते हैं कि कितने चीज़ों को हमें काउंट करके लेके, लेके जाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे वापस आते हैं। देखिए बाबू यहाँ पे ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा सा करते रहते हैं, आ, आ, करेंगे, आ, जो कि बिल्कुल ज़रूरी है। यहाँ पे बात जैसे ही करेंगे अपन तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की सबसे पहले अपन बात करते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए क्या कंडीशन है। पहला फीचर की बात करते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की। और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के कंडीशन में क्या बात करते हो कि prokaryotic सेल्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है। prokaryotic सेल्स में क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है। eukaryotic सेल्स के कंडीशन में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है। यहाँ पे देखिए न्यूक्लियस की बात करते हैं, पहला कैरेक्टर, पहला फीचर की बात करते हैं। ये prokaryotic सेल्स है, ये eukaryotic सेल्स है, ये फीचर है प्रॉपर्टी उसकी। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या न्यूक्लियोलस क्या है जी, एब्सेंट है। यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है ना। अब क्या कंडीशन है, जैसे ही बात करते हैं जेनेटिक मटेरियल की अपन बात करते हैं तो थोड़ा सा अपन अपने को बात करना पड़ेगा यहाँ पे कि जेनेटिक मटेरियल में क्या क्या बात करते हैं कि जेनेटिक मटेरियल में जो डीएनए की बात करते हैं उसमें जो कंटेंट्स की बात करते हैं, हिस्टोन प्रोटीन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन के बारे में बात करते हैं उसकी। तो यहाँ पे क्या कर रहा है कि nuclear membrane consist of the folded nuclear, nucleus नहीं है, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होने की वजह से वहाँ पे क्या है, न्यूक्लियर न्यूक्लियस नहीं बोलते, उसको क्या बोलते, न्यूक्लियोइड बोले थे, इंसिपिएंट न्यूक्लियस बोले थे, जीनोफोर बोले थे और prokaryotic क्रोमोसोम बोले थे। याद करिए, पीछे वाले लेक्चर को रिवाइज करिए एक बार। इसकी डीएनए जो है सर्कुलर होता है, डबल स्टैंडर्ड होता है और ग्वानिन साइटोसिन रिच होता है, which is not associated with the histone protein, that is a basic protein. वहां पे हिस्टोन प्रोटीन की कंटेंट्स क्या है, बिल्कुल नहीं है, जिसकी वजह से इसलिए हमने कहा था कि वो नेकेड डीएनए है। That means कि histone protein is absent in case of prokaryotic cells. But जैसे ही अपन जाएंगे यूकैरियोट के कंडीशन में तो वहां पे क्या होता है, डीएनए लीनियर होता है। मतलब यहाँ क्या कैसा था बेटा, डीएनए ऐसा, ठीक है ना। यहाँ पे डीएनए कैसा है अपना, लीनियर है, लीनियर है लेकिन डबल स्टैंडर्ड है, ठीक है ना। हिस्टोन प्रोटीन यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है ना। अब, अब तो समझ में आ जाएगा।
न्यूक्लियोइड, जीनोफोर, इंसिपिएंट न्यूक्लियस, सारे के सारे चीज यहाँ पे दिए हुए हैं मैंने, सारे के सारे। फिर बात करें न्यूक्लियोइड कंटेन द सिंगल, ठीक है ना, प्रोक्रोमोसोम जो कैसा होता है बेटा, एकदम हैप्लॉइड होता है, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम होती है। बट इसके कंडीशन में, यूकैरियोट के कंडीशन में क्या होता है कि nucleus content two to many chromosome, that means कि कहने का मतलब है कि यह हैप्लॉइड और डिप्लॉइड दोनों केसेस में होगा, ठीक है ना। जैसे अपन साइज की बात करते हैं प्रोकैरियोट के कंडीशन में, तो मैंने वहां पे लिखा है बेटा कि आपको 5 से 10 माइक्रोमीटर, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ चलेगा ये भी 0.5 से लेकर के कितना 10 माइक्रोमीटर। यहाँ पे क्या कंडीशन है कि यहाँ थोड़ा सा फ्लक्चुएशन होगा 10 टू 100, बट यहाँ पे लिखा हुआ रिलेटिव साइज, दिमाग में रखना पड़ेगा कि it's a relative size not a absolute size, ठीक है। तो यहाँ पे बात करेंगे मतलब कि, अ, एक, एक एवरेज छोटे और बड़े को नहीं, एक, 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 एक रिलेटिव साइज को लेकर के अपन कंपेयर करें यहाँ पे। फिर जो है सेल वॉल की बात करते हैं, तो सेल वॉल के कंपोजिशंस क्या होता है, ये जो इसकी जो सेल वॉल होती है सराउंड्स करते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, और इ-, ये बने होते हैं किस चीज़ों से, आपको बताया हुआ है कि सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकान से बना होते हैं, दैट मीन्स कि अमाइनो शुगर से बना होता है, जो नाग और नाम उसके कंपोजिशन याद करिए, फिर से वापस करिए। अब यहाँ पे जैसे ही बात करते हैं सेल वॉल की, तो थोड़ा सा मैं बात कर दूंगा पेप्टिडोग्लाइकान, पॉलीसेकेराइड और अमाइनो एसिड। कहने का मतलब है कि इट्स अमाइनो शुगर, दोनों के दोनों की बात करिए। एक तो नाग था एन एसिटाइल ग्लूकोसामिन, दूसरा क्या था, नाम था एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड। यहाँ पे ये बात करते हैं इसकी prokaryotic सेल्स की। बट जैसे यूकैरियोट के कंडीशन में जाएंगे तो यूकैरियोट में प्रोटिस्टा, फंजाई और जितने भी प्लांट्स है सारे के सारे प्लांट्स में क्या होते हैं कि ये प्रेजेंट होते हैं, but it is absent in animal cell. Animal cell में सेल वॉल नहीं होगा, बहुत पीछे ही डिस्कस कर चुके थे what are the difference between the plant cell and animal cells, उसमें कर चुके थे। पॉलीसेकेराइड्स जो, अ, यहाँ पे है composed of polysaccharide, that means कि strengthening material cellulose in case of plant, और फंजाई के कंडीशन में क्या है बाबू, फंजाई के कंडीशन में क्या है, काइटिन है, ठीक है। अब जैसे ही अपन आगे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे देखते हैं कि इसमें अपने को बहुत सारा डिफरेंसेस है, अपन 15 टू 17 डिफरेंसेस करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात करते हैं, थोड़ा सा प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में बात करते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अ, जो आपका, अ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसा होगा। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है ये इनफोल्डेड स्ट्रक्चर होगा इसके केस में, जिसको क्या बोले थे, मीसोसोम, जिसमें रिस्पिरेटरी एंजाइम भरा रहता है, और mesosome is equivalent to mitochondria in case of prokaryotic cells, दिमाग में रखना होगा मीसोसोम। बट हमने कहा था कि पेरीप्लाज्मिक स्पेस जो सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन के बीच का स्पेस था, that is, इक्विवेलेंट टू द लाइसोसोम, वहाँ पे भी एंजाइम और लाइसोसोम की तरह एक्ट कर रहा है। अरे भाई कोई ना कोई ऐसा चीजें होगा जो कंप्लीटली जो किसी की इक्विवेलेंट होगा और उसके जगह पे उनको काम करना पड़ेगा। जो यूकैरियोटिक सेल्स में वो भी prokaryotic सेल्स में होना चाहिए, लेकिन उसकी जगह और साइट और नेम अलग अलग हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब कि वो सारे सारे चीज नहीं है, लेकिन उसके इक्विवेलेंट है, उसकी जगह पे काम करने को है। अब कंडीशन है कि यहाँ पे जो है इस तरह का इनफोल्डिंग स्ट्रक्चर नहीं होता है सेल मेम्ब्रेन में यूकैरियोट के कंडीशन में। ये बेटा prokaryotic सेल्स है, ये eukaryotic सेल्स है, ये फीचर्स है। फोटोसिंथेटिक अपरेटस की बात करें तो जनरली आप बात करते हो कि प्लांट के कंडीशन में फोटोसिंथेटिक अपरेटस अपरेटस होता, प्रोकैरियोट में भी कुछ है, लेकिन इसमें भी कंडीशन है कि कुछ कुछ जो है जो जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया है उसके कंडीशन में ये ये जो है मतलब कि यहाँ पे आपका इंक्लोज होता है एक सेल ऑर्गेनेल जिसको क्लोरोप्लास्ट बोले थे, यहाँ पे क्रोमेटोफोर बोलते हैं जो बीजी है, ब्लू ग्रीन एल्गी, साइनोबैक्टीरिया के कंडीशन में ये क्रोमेटोफोर जो है इनफोल्डेड स्ट्रक्चर में होता है। आपको याद करिए, पीछे prokaryotic सेल्स में जाइए, बिल्कुल लेक्चर को रिवाइज करा करिए, ठीक है। अब यहाँ पे सेल ऑर्गेनेल की बात करते हैं तो कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल नहीं होता है प्रोकैरियोट के कंडीशन में, होता भी तो नंगा पुंगा राइबोसोम, ठीक है ना। यहाँ पे सारे के सारे cell organelle membrane bound, membrane less, single membrane सब के सब प्रेजेंट है साइटोप्लाज्म में। अब चलिए बेटा ऊपर की तरफ चलते हैं और इसमें अपना जो है सिक्स्थ नंबर की जो है अपन बात करते हैं, सिक्स्थ नंबर की डिफरेंस करने को जा रहे हैं वैक्यूल। तो वैक्यूल जो है हमारे एनिमल के कंडीशन में होता भी टेम्परेरी होता है, इसके अलावा जो फंजाई, प्रोटिस्टा और प्लांटी इसमें एकदम भर भर के होता है वैक्यूल। बट कौन सा सैप वैक्यूल के कंडीशन में, ठीक है ना, प्रोटिस्टा के कंडीशन में फूड वैक्यूल, अपन बात करते हैं यहाँ पे प्लांट के कंडीशन में सैप वैक्यूल, और यहाँ पे जो होगा one and only gas vacuole present होगा, ठीक है ना, याद रहेगा ना। सैप वैक्यूल एब्सेंट होता है बट गैस वैक्यूल क्या होता है, प्रेजेंट होता है प्रोकैरियोट के केस में। जैसे ही बात करते हैं अपन राइबोसोम की तो बिल्कुल आंख बंद करके देखिए दो टाइप के राइबोसोम होता है, एक तो सेवेंटी एस, दूसरा जो है फिफ्टी एस। बट कंडीशन क्या है कि समटाइम्स इन मेमेलियन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो है एक फिफ्टी फाइव एस राइबोसोम भी देखा गया है, कैरेक्टरिस्टिक मतलब कि किसी में नहीं है, मैमल्स के ही कंडीशन में है। तो आपको याद रखना पड़ेगा कि हम दो तरह के राइबोसोम जानते हैं, एक तो एक तो prokaryotic राइबोसोम जो सेवेंटी एस राइबोसोम बोलते हैं और दूसरा एट्टी एस जो eukaryotic राइबोसोम। बट यूकैरियोट के कंडीशन में दोनों राइबोसोम पाया जाता है, जो सेवेंटी एस है कुछ कुछ हमारे सेल ऑर्गेनेल में भी पाया जाता है। तो ये राइबोसोम एक सेल ऑर्गेनेल है बट किसी सेल ऑर्गेनेल के अंदर पाया जाता है, that's why it is known as क्या, cell within a cell. Ribosome is known as a protein factory of the cell because it is responsible for the synthesis of protein. तो बिल्कुल वाकई एकदम बिल्कुल दिमाग में रखना पड़ेगा। यहाँ पे मैं कुछ नहीं बात करता हूँ, राइबोसोम यहाँ पे सीधे के सीधे तरीके से बोलते हैं।
ये आरएनए और प्रोटीन से बना होता है, इसलिए राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन बोलते हैं। आगे चल के पूरा डिस्कस करने वाले हैं इसके बारे में, थोड़ा थोड़ा अभी सुनिए, ज़्यादा नहीं। तो राइबोसोम यहाँ पे सेवेंटी एस होता है जो फ्री होता है साइटोप्लाज्म में। जनरली प्रोकैरियोट के कंडीशन में क्या होता है बेटा, ये पॉलीसोम के फॉर्म में होता है, मतलब कि एमआरएनए है और एमआरएनए से क्या हो गया, ये बहुत सारे राइबोसोम आकर के अटैच्ड हो गया, that's why it is known as क्या पॉलीराइबोसोम। तो जनरली क्या होता है कि जनरली प्रोकैरियोट के कंडीशन में पॉलीराइबोसोम के फॉर्म में होता है और कुछ कुछ सर्टेन जो फ्री साइटोप्लाज्म में मूव भी करते हैं, कुछ कुछ उसके सेल मेम्ब्रेन से भी जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है ना। यहाँ पे जनरली बात करते हैं क्या कि एट्टी एस राइबोसोम होता है। यहाँ पे आगे चल के इसमें सब यूनिट की बात करेंगे, यहाँ कुछ नहीं बात करेंगे। तो कुछ कुछ जो है सेवेंटी एस हमारे सेल ऑर्गेनेल में होते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है ना, इस सब में होता है, ठीक है। तो हमें क्या होता है एट्टी एस यूकैरियोट में और इसमें क्या होता है सेवेंटी एस। जैसे आगे अपन नाइन्थ नंबर की जो है करेंगे, नाइन्थ नंबर की यहाँ पे अपन डिफरेंस करने को है। साइक्लोसिस कहने का मतलब होता है कि एक, एक जो है साइटोप्लाज्म की मूवमेंट होती है, साइटोप्लाज्म की मूवमेंट होती है, कहने का मतलब है कि साइटोप्लाज्म जो है सेल के अंदर मूव करता है, सेल के अंदर क्या होता है मूव करता है, तो उस तरह के मूवमेंट को साइक्लोसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, साइक्लोसिस बोलते हैं। तो दिमाग में याद रहेगा ये बातें कि cyclosis in case of prokaryote is absent, sorry sorry मतलब कि no streaming movement in prokaryotic cells, मतलब कि एब्सेंट। यहाँ पे अपन बात करते हैं कि साइटोप्लाज्म शो स्ट्रीमिंग मूवमेंट, मतलब कि हमारे सेल में क्या करते हैं मूव करते हैं, मतलब सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म क्या करते हैं मूव करती घूमती है। साइटोस्केलेटन की बात करते हैं तो स्केलेटन मतलब कंकाल, मतलब कि सेल को कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने की काम करता है। तो देखो भाई बहुत बहुत बड़े बड़े सेल होते हैं, जहाँ पे छोटे सेल है उसमें स्ट्रेंथिंग मटेरियल की ज़रूरत नहीं है उतना, मतलब कि स्केलेटन की ज़रूरत, कंकाल की ज़रूरत नहीं है। बट यूकैरियोट के कंडीशन में बड़े सेल होते हैं साइज में, तो यू मतलब साइटोस्केलेटन चाहिए, उसके कंकाल चाहिए, साइटोस्केलेटन स्ट्रक्चर चाहिए। तो किसमें यूकैरियोट के कंडीशन में प्रेजेंट होता है, लेकिन इसके कंडीशन में जो अब अब ये साइटोस्केलेटन क्या होता है, माइक्रोफिलामेंट, माइक्रोट्यूब्यूल और इंटरमीडिएट फिलामेंट, जो माइक्रोट्यूब्यूल और, और, और ये जो है माइक्रोफिलामेंट, ये सब क्या होता है प्रोकैरियोट के कंडीशन में एब्सेंट होता है। सेक्सुअलिटी की बात करते हैं, बहुत बड़ी बात है। जनरली प्रोकैरियोट के कंडीशन में क्या होता है कि अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, that means कि कोई सेक्स ऑर्गन नहीं होती है, जिसकी वजह से क्या बोलते हैं कि sexual reproduction absent in a prokaryotic cells. But generally कहते हैं बात क्या कि यूकैरियोट के कंडीशन में as per example human being की बात करते हैं तो सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं, मेल और फीमेल सेक्स होती है। यहाँ पे भी मेल फीमेल होती है, बट इसके कंडीशन में सेक्स ऑर्गन नहीं होते हैं। एक कंडीशन है कि जो जो पिलाई का फॉर्मेशन होता है, दोनों मेल फीमेल एक दूसरे से जुड़ते हैं, एक कंजुगेशन ट्यूब का निर्माण करता है और वहाँ पे क्या होता है कि जेनेटिक मटेरियल को कन्वे करके भेजते हैं। तो it's a pseudo सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है ना। तो यहाँ पे कंजुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, इसकी डिटेल आगे पढ़ने को है, यहाँ नहीं। मतलब कि सेक्सुअलिटी, और कहने का मतलब है कि true sexual reproduction is absent in case of prokaryote, जैसे बैक्टीरिया हो गया, तो यहाँ पे जेनेटिक रिकम्बिनेशन, ठीक है ना, और पारासेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है by the conjugation, transformation, transduction. Conjugation मतलब सेक्स पिलाई के द्वारा जो है दोनों जुड़ेंगे तो कंजुगेशन होगा। ट्रांसडक्शन करने मतलब किसी के माध्यम से, ट्रांसफॉर्मेशन भी किसी के माध्यम से कैसे जाएँगे उसकी डिटेल है, अपन जेनेटिक्स में थोड़ा सा पढ़ेंगे वहाँ पे। यूकैरियोट के केस में क्या होता है, सेक्सुअलिटी है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होता है, जिसमें क्या होता है, गैमेट का फॉर्मेशन होता है, गैमेट की फ्यूजन होती है, ठीक है ना, मियोसिस होता है, ढेर सारे प्रोग्राम होते हैं, फर्टिलाइजेशन होता है, ये सारे के सारे होते हैं। तो true sexual reproduction present in case of eukaryote. अब जैसे ही बेटा आगे बात करते हैं तो हमें फ्लेजिला के कंडीशन में बात करना पड़ेगा कि, अ, अ, what are the compositions of flagella and what are the function of flagella. Flagella का क्या फंक्शन है और फ्लेजिला की कंपोजिशंस क्या होता है। तो हमने prokaryotic cell में <coughs> बात किया है कि prokaryotic सेल्स के कंडीशन में जो फ्लेजिला बना होता है फ्लैजलिन प्रोटीन से बना होता है, one and only flagellin protein से बना होता है। वहाँ पे नाइन प्लस टू जो माइक्रोट्यूब्यूल का अरेंजमेंट होता है वो नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता, बिल्कुल नहीं पाया जाता है। तो प्रोकैरियोट के कंडीशन में जो बने होते हैं फ्लैजलिन प्रोटीन से बने होते हैं और नाइन प्लस टू ये माइक्रोट्यूब्यूल का अरेंजमेंट है नहीं होता, और यहाँ पे होता फ्लेजिला बने होते हैं ट्यूबलिन प्रोटीन से, और वहाँ पे ये, ये किस चीज़ों से, माइक्रोट्यूब्यूल से। अब माइक्रोट्यूब्यूल का अरेंजमेंट क्या होता है, नाइन प्लस टू होता है। आएँगे यहाँ पे अपन बात करते हैं कि तीन पार्ट होते हैं, बेसल बॉडी, हुक और फिलामेंट, जाने दीजिए। फिर बात करते हैं प्लाज्मिड और पिलाए का। तो ये दोनों के दोनों स्ट्रक्चर यूकैरियोट के कंडीशन में नहीं है, लेकिन पिला और प्लाज्मिड प्रेजेंट होता है prokaryotic सेल्स में। सेल साइकिल की बात करते हैं तो ड्यूरेशन की बात कर रहा है कि कितनी देर में इसकी साइकिल कंप्लीट होती है। तो प्रोकैरियोट बहुत ही छोटा सा होता है और इसमें क्या बोला था मैंने शुरू में ही, इसमें रैपिड डिवीजन होती है, रैपिड मल्टीप्लिकेशन होता है, रैपिड ग्रोथ होती है। तो क्या भैया 20 से 60 मिनट में ये क्या करते हैं जी, अमाइटोसिस के जरिए जो है एक से दो, दो से चार ऐसे होते रहते हैं। लेकिन हम, हम ह्यूमन बीइंग के कंडीशन में बोले तो एक सेल को डिवाइड करने के लिए 12 से 24 घंटा चाहिए। अमूमन कितना लेते हैं, 24 घंटा एनसीईआरटी में बात करते हैं। और यहाँ पे माइटोसिस और मियोसिस दोनों होता है, ठीक है ना, अमाइटोसिस की गुंजाइश नहीं है। यहाँ पे स्पिंडल फाइबर के फॉर्मेशंस की बात करते हैं तो यहाँ पे कोई नीड नहीं है। क्रोमोसोम की अरेंजमेंट, काहे को क्रोमोसोम, ट्रू क्रोमोसोम दिखता नहीं तो क्रोमोसोम की अरेंजमेंट करके उसके पोल पे काहे को ले जाएँगे। तो यहाँ पे उस, उस तरह का मतलब कि स्पिंडल, मतलब माइटोटिक स्पिंडल जो स्पिंडल फाइबर की बात करते हैं तो यहाँ पे नहीं बनते। और यहाँ पे क्या होते हैं, सेल डिवीजन के दौरान स्पिंडल फाइबर बनता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपका क्रोमोसोम मूव करके अपोजिट पोल की तरफ जाता है। बिल्कुल एकदम स्टैटिक है, दिमाग में बनाइए कि ट्रू क्रोमोसोम प्रोकैरियोट के कंडीशन में नहीं है तो काहे को अरेंजमेंट, काहे को पोल, क्या कैरियोकाइनेसिस उस तरह का नहीं है, सिर्फ अमाइटोसिस के जरिए हो रहा है, ठीक है ना। जो यहाँ पे बेटा सेंट्रियोल की बात करते हैं तो प्रोकैरियोट के कंडीशन में सेंट्रियोल नहीं है, एस्टरलिल फेस्टरलिल, ठीक है ना, इवन की प्लांट में भी नहीं है। यहाँ पे चलिए बात करते हैं तो हम लोग बात करते हैं क्या कि इसमें, इसके केस में जो है सेंट्रियोल प्रेजेंट है बट प्लांट में नहीं है, पहले चर्चा कर दिया है। हाँ, अब प्रोटीन सिंथेसिस की बात करते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही फंडामेंटल बात है कि प्रोटीन सिंथेसिस जैसे ही अपन बात करें तो प्रोटीन सिंथेसिस के केस में देखो दो चीजें तो आपको सेंट्रल डॉगमा को दिमाग में रखना पड़ेगा, it's a part of genetics. But condition क्या है कि यहाँ पे जैसे ही अपन बात करेंगे कि डीएनए से डीएनए का बनना बेटा रेप्लिकेशन होता है और डीएनए से आरएनए का बनना ट्रांसक्रिप्शन होता है और आरएनए से प्रोटीन का बनना ट्रांसलेशन होता है। तो यहाँ पे तीनों के तीनों प्रोग्राम होनी चाहिए, बार-बार डीएनए का सिंथेसिस भी होना चाहिए और, और मतलब रेप्लिकेशन भी होना चाहिए और ट्रांसक्रिप्शन भी होना चाहिए, आरएनए भी बनना चाहिए। आरएनए नहीं बनेंगे तो प्रोटीन नहीं बनेगा, बिल्कुल वो सारे के सारे कंसेप्ट वहाँ पे लाई करता है। तो कंडीशन क्या है कि न्यूक्लियस आपका डीएनए मतलब कि न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता और न्यूक्लियस के अंदर ही आरएनए का फॉर्मेशन होता है। अब, अब कंडीशन क्या है कि आपका ट्रांसक्रिप्शन जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बॉन्ड है न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बॉन्ड है मेम्ब्रेन के अंदर, तो न्यूक्लियस के अंदर ये प्रोग्राम हो रहा है ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन। किसके केस में? यूकैरियोट के केस में। लेकिन प्रोकैरियोटिक न्यूक्लियस में इस तरह का मेम्ब्रेन बॉन्ड नहीं होता, जिसका मतलब क्या है कि न्यूक्लियोप्लाज्म तो होता नहीं, तो उसके अंदर न्यूक्लियस के अंदर तो कोई प्रोग्राम नहीं होने को है। हमने कहा था कि protoplasm is equal to cytoplasm in case of prokaryote. तो भैया जो भी प्रोग्राम हो, रेप्लिकेशन हो, ट्रांसक्रिप्शन हो, ट्रांसलेशन हो, प्रोटीन का सिंथेसिस, सब के सब कहाँ हो रहा है? साइटोप्लाज्म, एक ही कंपार्टमेंट में हो रहा है। बट यूकैरियोट के कंडीशन में दो कंपार्टमेंट में होता है, replication transcription takes place in a nucleus but protein synthesis takes place in a cytoplasm. वही सेंटेंस लिखा हुआ मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ कि प्रोटीन सिंथेसिस मतलब ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन। तो एक, एक, एक सेंटेंस मैं लिखता हूँ, छोटा छोटा लिख करके दिखाता हूँ। डीएनए से डीएनए का बनना ये रेप्लिकेशन होता, ये क्या होता है? रेप्लिकेशन। डीएनए से आरएनए का बनना ये ट्रांसक्रिप्शन होता है, और आरएनए से प्रोटीन का बनना इसको ट्रांसलेशन बोलते। क्या बोलते? ट्रांसलेशन। तो चलिए दिमाग में इसको रखिएगा, बिल्कुल बना के रखिएगा दिमाग में। तो क्या कंडीशन है कि प्रोटीन सिंथेसिस जो है translation and transcription takes place in the occurs in the cytoplasm, लेकिन transcription occurs in a nucleus और translation occurs in a cytoplasm, takes place in a two compartment, ठीक है ना। एग्जाम्पल के केस में बेटा बात करो तो यहाँ पे पूरा बैक्टीरिया के जितने भी फैमिली है और रिलेशन जितने भी है सब के सब हो गए। इसके अलावा आपको जो भी दिखता है बैक्टीरिया के अलावा सबको सब आप कहाँ पे रखोगे, तो यहाँ पे यूकैरियोट के कंडीशन में। तो यहाँ मैं नाम बताता हूँ प्रोकैरियोटिक के।
बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया उसको ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, माइकोप्लाज्मा, पीपीएलओ, रिकेट्सियासिस, एक्टिनोमाइसिस जो मोनेरा के ग्रुप का है। और यहाँ पे अपने को बात करें तो जितने भी प्लांट है, जितने भी एनिमल है, जितने भी प्रोटिस्ट है, फंजाई है, प्लांटी, एल्गी, प्रोटिस्टा, ऑल थिंग्स। तो बेस्ट ऑफ लक। तो ये आपकी डिफरेंसेस थी जो डिफरेंस आपको दिखाया।